जी हां दोस्तों, ये खबर सामने आई थी कि सागर धनखड़ की पिटाई के बाद सुशील कुमार घर जाकर सो गया, लेकिन अगली दोपहर जब उसे पता चला कि हत्या की एफआईआर उसका नाम दर्ज हो चुका है तो वो ऋषिकेश भाग गया था। सूत्रों के अनुसार शुरुआती 3 दिन तो उसने अपने मोबाइल फ़ोन का धड़ल्ले से इस्तेमाल किया, लगातार कई लोगों से बात करने की कोशिश की कि कोई तो उसकी मदद करेगा इन सब मामले से छुड़ाने के लिए, क्योंकि दोस्तों पहलवान सुशील कुमार के कई सारे कॉन्टैक्ट ऐसे थे जो पहले भी कई विवादों से उसे बचा चुके थे सूत्रों के मुताबिक। तो ऐसे में मोबाइल फ़ोन का उसने धड़ल्ले से इस्तेमाल किया ताकि कोई तो उसकी मदद करेगा, लेकिन जब छापेमारी तेज हो गई तो वो एक इनोवा में ऋषिकेश से भागकर मथुरा पहुंचा। ये बात दोस्तों हम हवा में नहीं बल्कि एक टोल बूथ के सीसीटीवी कैमरे में उसकी तस्वीर कैद हो गई थी। लेकिन मोबाइल फ़ोन के ज़रिए दोस्तों लगातार कई सगे संबंधियों के संपर्क में था ताकि कोई उसकी हेल्प करेगा, कोई ऐसा शख्स सामने आएगा जो इस मुसीबत की घड़ी में उसकी मदद करने के लिए आगे आएगा और उसको इन सब चीज़ों से बचा लेगा। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। सुशील कुमार लगातार मुसीबतों में फंसते चले गए। अब नौबत यह है कि अपने परिवार वालों से मिल नहीं सकते कोविड-19 नियमों के कारण, लेकिन दूसरी तरफ जेल के अंदर कुछ दिनों तक मोबाइल फ़ोन से बात कर सकते हैं। जो नियम बनाए गए हैं कि आप इतने दिन के अंतराल के बाद अपने परिवार वालों से या अपने किसी भी खास दोस्त सगे संबंधी से फ़ोन के ज़रिए बात कर सकते हैं। तो ये खबर है दोस्तों। आप सभी को बता दें कि किस प्रकार सुशील कुमार ने 5 से ज़्यादा ठिकाने बदले थे, यानी कि 5 अलग अलग जगहों पर गया था। दिल्ली बहादुरगढ़ के बीच भागदौड़ करता रहा था, फिर चंडीगढ़ भाग गया था, उसके बाद वहां से भटिंडा और जालंधर गया, लेकिन फिर चंडीगढ़ वापस आना पड़ा। और ये कहा गया था कि वह एक शराब सप्लायर के पास पैसा कलेक्ट करने गुड़गांव आया था, तब तक पुलिस की 3 टीमें उस पर शिकंजा कस चुकी थीं। ये खबर लगातार सामने आई थी दोस्तों। लेकिन सुशील कुमार के मोबाइल फ़ोन से हर बार पता चला उसकी लोकेशन बदलती रही। उसने फिर बाद में तरीका ये निकाला था कि वो इंटरनेट के ज़रिए अपने खास लोगों से बातचीत कर रहा था, सिम तोड़कर फेंक दी थी, अपना मोबाइल में फेंक दिया था, लेकिन कुछ किसी आईपैड या फिर लैपटॉप के ज़रिए या फिर किसी मोबाइल के ज़रिए ही वो वाईफाई डोंगल कनेक्ट करके बात कर रहा था, तो उसको ट्रेस कर पाना बहुत मुश्किल था, जिसकी वजह से वो खुद सामने आया तब पकड़ा गया, वरना उसकी लोकेशन जल्दी पता नहीं चल पा रही थी। अब भारत देश कितना बड़ा है, कोई कहीं पर भी भाग रहा था और ऐसे में कुछ लोग तो उसकी मदद भी कर रहे थे। Next9sports की रिपोर्ट।